हेलो फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे थे मेंस वाली VisionIAS की 365 वाली बुकलेट और इसमें हम पेज नंबर 10 पर थे। हमने आधा पेज नंबर 10 पढ़ लिया था और अब है 1.3 DNA technology use and application regulation bill of 2019। ये बिल आया था 2019 में और स्टैंडिंग कमेटी के पास था, उसके बाद से अभी तक शायद ये पास नहीं हुआ है। फिर भी हम इसके बारे में देख लेते हैं क्योंकि कई बार ऐसे प्रोविजंस इसमें हैं कि UPSC जिनसे मेंस में तो एटलीस्ट आपसे पूछ सकता है। तो डीएनए प्रोफाइलिंग जो होती है वो क्या होती है? डीएनए प्रोफाइलिंग का मतलब होता है डीएनए का यूज करना किसी पर्सन की आइडेंटिटी स्टैब्लिश करने के लिए। कोई भी केस हो सकता है। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में तो हम कई बार हाइनस क्राइम में लिप्त पर्सन, रेपिस्ट वगैरह जो होते हैं, या क्राइम रिकॉर्ड किसी का बाल वहाँ पर गिर गया, कुछ ऐसे उन्होंने अपने ब्लड सैंपल वगैरह छोड़ रखे हैं जिससे उसका आइडेंटिफिकेशन हो सके, तो ऐसे क्रिमिनल्स का आइडेंटिफिकेशन करने के लिए हम डीएनए प्रोफाइलिंग का इस्तेमाल करते हैं। उसके अलावा मान लीजिए अगर किसी को अपने पेरेंट्स की जाँच करनी हो, यानी कि अगर प्रूव करना हो कि यही पर्सन उसके पेरेंट्स हैं, तो उसके लिए भी पैटर्निटी सूट जिसको बोलते हैं, तो उसको भी हम इस्तेमाल वहाँ पर डीएनए प्रोफाइलिंग का कर सकते हैं। उसके अलावा कई बार कोई ऐसा मृतक पर्सन पाया जाता है जिसको पहचाना ना जा सके नॉर्मल तरीक़ों से, जैसे बहुत ज़्यादा बर्न हो गया है या उसकी लाश बहुत ज़्यादा सड़ चुकी है, तो उसको आइडेंटिफाई करने के लिए भी डीएनए प्रोफाइलिंग का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इन सब के लिए लॉ सबसे पहले 2003 में आया था, लेकिन वो बिल अल्टीमेटली लैप्स हो गया था और री इंट्रोड्यूस हुआ है 2019 में। डीएनए प्रोफाइलिंग एंड सैम्पलिंग वही होती है कि स्पेसिफिक डीएनए पैटर्न हर किसी का होता है जिसको हम प्रोफाइल कहते हैं और उसी से हम पर्सन का आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं। ब्लड जो है हमारे बॉडी के किसी भी सैंपल से लिया जा सकता है, जैसे blood, semen, saliva, urine, faeces, hair, teeth, bone, tissue, cells. तो टिश्यू एंड सेल्स, बाकी में भी जो सेल होते हैं उन्हीं में डीएनए होता है, उसी से हम आइडेंटिफिकेशन करते हैं, जाहिर सी बात है। तो डिफरेंट बॉडी के टिश्यूज वगैरह से हम कर सकते हैं, बॉडी के डिफरेंट फ्लूइड से भी चेक कर सकते हैं और हेयर के फॉलिकल से भी कर सकते हैं। हेयर के स्टेम से, सॉफ्ट से नहीं कर सकते हैं, इसके नीचे जो फॉलिकल होता है जिसमें लिविंग सेल्स होती हैं उससे कर सकते हैं। उसी तरीके से जो ब्लड होता है, ब्लड में आरबीसी, डब्ल्यूबीसी होती हैं। आरबीसी जो मैच्योर आरबीसी होते हैं उनसे हम नहीं कर सकते हैं, हम डब्ल्यूबीसी से कर सकते हैं। मैच्योर आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं होता है, न्यूक्लियस नहीं है तो वहाँ पर डीएनए भी नहीं होगा, तो जाहिर सी बात है इसलिए नहीं कर सकते हैं। हर एक पर्सन में कुछ खास रीजन्स होते हैं जो कि खास टाइप के पैटर्न के होते हैं और उसके पेरेंट्स से बहुत ज़्यादा मिलते हैं, लेकिन वो मिलते नहीं हैं किससे, किसी भी रैंडम पर्सन से। तो अगर कोई ट्विन है तो उन दोनों के वो खास रीजन एकदम से मिलते होंगे। किसी के पेरेंट्स होंगे तो उस पेरेंट्स से उनके जो वो खास रीजन है डीएनए के वो थोड़ा बहुत मिलते होंगे, काफ़ी ज़्यादा, लेकिन डिस्टेंट रिलेटिव से उतना नहीं मिलते होंगे और किसी रैंडम पर्सन से तो ना के बराबर मिलते होंगे। तो यही सिस्टम हम यूज करते हैं और इसको यूजुअली कहा जाता है डीएनए फिंगर प्रिंटिंग, तो डीएनए फिंगर प्रिंटिंग से हम लोगों का आइडेंटिफिकेशन करते हैं। इस बिल के पोटेंशियल बेनिफिट्स क्या क्या हैं? मिसिंग पर्सन का आइडेंटिफाई करना, आइडेंटिफाइड डिजीज पर्सन, कोई मृतक पर्सन है जिसकी लाश बर्न विक्टिम है, बहुत ज़्यादा जो है उसकी लाश की स्थिति सही नहीं, पहचानने लायक नहीं है। डिजास्टर के विक्टिम, एक्सीडेंट के विक्टिम जिनको अचानक से नहीं पहचाना जा सकता है, उनकी डीएनए प्रोफाइलिंग करके हम पहचान सकते हैं। कोई रिपीट अफेंडर है हाइनस क्राइम के लिए, बार बार हत्याएं कर रहा है, बार बार रेप कर रहा है, तो ऐसे पर्सन को हम उसके जो भी उसने सैंपल वहाँ पर अपने छोड़ रखे हैं, सीमेन वगैरह के सैंपल, उससे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इससे जस्टिस डिलीवरी सिस्टम जो है काफ़ी तेज़ हो जाता है। इस बिल के बहुत से प्रोविजंस हैं। इस बिल के मेजर प्रोविज़न की बात करें तो इस बिल ने डीएनए टेस्टिंग को अलाउ किया है कुछ खास जगहों पे, जैसे वो मैटर्स जो कि ऑफेंसेज मानी जाती हैं इंडियन पिनल कोड उन्हीं के अंडर में हम कर सकते हैं। Civil matter such as paternity suits, इनमें हम कर सकते हैं। इंडिविजुअल की आइडेंटिटी जैसा मैंने आपको ये बताया। उसके अलावा कंसेंट का प्रोविज़न भी दिया गया है, कलेक्शन ऑफ डीएनए। आप किसी भी पर्सन का जाके डीएनए ऐसे ही नहीं ले सकते हैं। जाहिर सी बात है मृतक का तो ले सकते हैं क्योंकि वो कंसेंट नहीं दे सकता है, लेकिन हम किसका डीएनए नहीं ले सकते हैं ये हम देखते हैं। तो अगर कोई भी पर्सन को अरेस्ट किया जाए तो अथॉरिटीज़ जो हैं उसका डीएनए कलेक्ट करने से पहले कंसेंट लेंगे। अगर जिस क्राइम में वो पकड़ा गया है उसमें अप टू सेवन ईयर की पनिशमेंट संभव है तो। और उसी तरीके से अगर सेवन ईयर से ज़्यादा की पनिशमेंट है या उसको इन डेथ की पनिशमेंट, उसको मृत्यु दंड मिल गया है, तो फिर उसकी कंसेंट नहीं रिक्वायर्ड है। और विक्टिम या उसके relative of a missing person या कोई माइनर या डिसेबल्ड पर्सन से किसी भी केस में हमें रिटन कंसेंट लेना ज़रूरी है। अगर कंसेंट नहीं दिया जाता है तो अथॉरिटी जो हैं वो मजिस्ट्रेट, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को जाकर गुहार लगाएंगी, या मजिस्ट्रेट का मतलब जज भी हो सकता है, तो मजिस्ट्रेट को वो जा गुहार लगाएंगी तो मजिस्ट्रेट जो है वो ऑर्डर दे सकते हैं कि हम उस पर्सन का डीएनए सैंपल ले सकते हैं। अब ये किस बेसिस पे होगा ये यहाँ पर डिफाइंड नहीं है। साथ ही साथ उद्देश्य है इस्टेब्लिश करना नेशनल डीएनए डेटा बैंक और रीजनल डेटा बैंक्स का। तो दो टाइप के डेटा बैंक संभव हैं, यानी कि एक हो जाएंगे हमारे सेंट्रल लेवल पे, उसके अलावा रीजन हो सकता है ज़िले के लेवल पे, मंडल के लेवल पे डीएनए डेटा बैंक्स भी बनाएं। हमारे कंट्री में बहुत सी डीएनए लेबोरेटरीज भी स्टेब्लिश की जाएंगी जहां पर जो भी सैंपल्स हैं उनको भेजा जाएगा और वो डीएनए का सीक्वेंस बता देंगे, फिंगर प्रिंटिंग करके बता देंगे। उसके बाद वो जो डेटा रहेगा उसको अपलोड कर देंगे इन दोनों जगहों पर और उसी बेसिस पे जांच हो सकेगी और अथराइज पर्सन ही जो है एक्सेस कर सकते हैं इनका और इनका। बिल प्रोवाइड करता है रिमूवल क्लॉजेज, किस किस केस में जो भी डीएनए प्रोफाइल इन बैंक्स में चली गई है उनको हम डिलीट कर देंगे। तो अगर कोई सस्पेक्ट है और उसकी रिपोर्ट फाइल हो गई है या कोर्ट ने अपना फाइनल ऑर्डर दे दिया है, तो जब उसका केस का फाइनल ऑर्डर हो चुका है तो उसका डेटा डिलीट कर दिया जाएगा। अगर कोई अंडर ट्रायल है और कोर्ट ने अपना ऑर्डर दे दिया है तो उस केस में भी यही होगा, डिलीट कर दिया जाएगा। अगर कोई पर्सन रिक्वेस्ट करता है कि वो ना तो सस्पेक्ट है, ना ही अफेंडर है और ना ही अब अंडर ट्रायल है, यानी कि एकदम से वो केस से बरी हो गया है, तो उसका ये डिलीट कर दिया जाएगा डेटा। इस्टेब्लिश करने की भी बात है इसमें डीएनए रेगुलेटरी बोर्ड की, ये करेगा सुपरविजन डीएनए डेटा बैंक्स का और लेबोरेटरीज का। तो जो सेक्रेटरी होंगे डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी वो एक्स ऑफिसर उसके चेयरमैन होंगे। उसके बाद इनमें कई मेंबर्स भी होंगे जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि जब बॉडी बनेगी तब इंपॉर्टेंट होगी। तो एडिशनल मेंबर्स जो हैं वो एक्सपर्ट होंगे बायोलॉजिकल साइंसेस से, director general of national investigation agency NIA, director of CBI, ये सब इसके मेंबर्स होंगे। फंक्शन क्या होगा इस बोर्ड का? ये गवर्नमेंट को एडवाइस देगी सारे DNA laboratory, data bank, DNA profiling, data collection, accreditation, इन सबसे रिलेटेड इशूज पे गवर्नमेंट को ये एडवाइस देंगी। पीनल प्रोविजंस क्या दिए गए हैं? अगर कोई अनऑथराइज तरीके से डिस्क्लोज कर दे डीएनए डेटा का, किसी को कोई इलीगली ऑब्टेन कर ले, यूज कर ले, एक्सेस कर ले डीएनए सैंपल्स को, डिस्ट्रॉय कर दे, अल्टर कर दे, कंटामिनेट कर दे, टेम्परिंग कर दे बायोलॉजिकल एविडेंस को, तो उसको भी सज़ा मिल जाएगी। वैसे ऑलरेडी उसके लिए एविडेंस एक्ट में प्रोविजंस हैं। कंसर्न क्या रेज किए गए हैं कमेटी के द्वारा? एक तो ये सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है, इस टाइप की इंफॉर्मेशन जो है चूँकि वो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है तो उससे हम लोगों का अपीयरेंस, उनकी रेशियल हिस्ट्री, पेडिग्री, ये सब हम जान सकते हैं। तो उनकी कास्ट, कम्युनिटी बेस्ड प्रोफाइलिंग हो सकती है और उनके खिलाफ हेट क्राइम्स भी स्टार्ट हो सकते हैं। कंसेंट क्लॉज जो है काफ़ी वीक है, मजिस्ट्रेट को पावर दे दिया गया है कि वो कंसेंट दिला सकता है ज़बरदस्ती। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर रीजन की बात नहीं है और यहाँ पे पर्सन की जो फंडामेंटल राइट टू प्राइवेसी है उसके भी वायलेशन यहाँ पर हो जाता है इस क्लॉज में। Violation of fundamental right to property, अगर हम किसी का डेटा रिटेन कर रहे हैं और वो जो कि हमें मिला हो क्राइम सीन से, even if convince conviction of the offender has been overturn, तो यानी कि बात है कि अगर कोई हमने डीएनए किसी का हमने ले लिया है और बाद में वो बरी भी हो जाता है तब भी तो हम उसका डेटा अपने पास रख रहे हैं, तो उसकी तो प्राइवेसी का हनन हो रहा है। DNA profile of civil matter will also be stored in the DNA data bank. तो अभी तक क्या होता था, जो पैटर्निटी सूट फाइल करते थे तो अगर कोई कंसेंट से अपना डीएनए दे देता था तो उसको बस कोर्ट में जो एविडेंस पेश किया जाता था, उसको किसी डेटा बैंक में अभी तक नहीं रखा जाता था। यहाँ पर डेटा बैंक में अगर उसको रखा जा रहा है तो फिर क्या होगा, जाहिर सी बात है उसको हम एक्सपोज कर रहे हैं आईटी सेक्टर में, उसको इंटरनेट पे एक्सपोज कर रहे हैं, हैकर्स के लिए उसको एक्सपोज कर दे रहे हैं। हमारे कंट्री में डेटा प्रोटेक्शन के लिए कोई प्रॉपर अभी तक रोबस्ट लेजिस्लेशन ही नहीं है। आधार का भी डेटा चोरी हो जा रहा है।
हमारे बैंक के डेटा चोरी हो जा रहे हैं। तो अगर ऐसा है पहले से सिस्टम तो उसमें एक और सेंसिटिव डेटा हम वहीं पर ले जाकर रख दे रहे हैं, तो जाहिर सी बात है हम भूल कर रहे हैं। वे फॉरवर्ड बताया गया है, बहुत से वे फॉरवर्ड बताए हैं, इंडिपेंडेंट स्क्रूटनी होनी चाहिए, सब तो कॉमन सी बात है। लेकिन अगर कोई पर्सन इनोसेंट पाया जाता है तो उसका डेटा तुरंत रिमूव कर देना चाहिए। पर ये लॉजिकल नहीं है। हमारे यहाँ क्या है, हमारी कोर्ट जो है हायरार्की में है, कई लेवल पे कोर्ट्स हैं, और हम जो हैं मान लीजिए एक कोर्ट ने उसको बरी कर दिया तो क्या डेटा तुरंत हम डेल कर देंगे, या फाइनल हाई कोर्ट ने बरी कर दिया तब भी क्या हम डेटा डेल कर देंगे, सुप्रीम कोर्ट बरी कर देगी तब भी क्या हम डेटा डेल कर देंगे, क्योंकि हम अभी भी सुप्रीम कोर्ट में भी तो री अपील कर सकते हैं। तो कब उस पर्सन का डेटा डिलीट किया जाएगा? तो ये सब काफ़ी यहाँ पर इशू अराइज हो रहे हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि हम डेटा का बैंक बना रहे हैं, डेटा को direct as a evidence for court हम नहीं यूज कर रहे हैं। तो यही इशू है यहाँ पर कि हम डेटा बैंक बना रहे हैं। अभी तक ऐसे डेटा का इस्तेमाल किया जाता रहा है और वो सारे डेटा जो थे कोर्ट में एविडेंस के रूप में प्रस्तुत होते थे। कोई रेपिस्ट है उसका सीमेन सैंपल का डेटा जो है कोर्ट में एविडेंस के रूप में प्रस्तुत होता था। लेकिन जो यहाँ बैंक बनाने की बात चल रही है ये थोड़ा ये थोड़ा रिस्की हो जाता है क्योंकि डेटा जो है वो सेफ नहीं है कहीं भी। तो इंडिया जो है पहल को पहले क्या करना चाहिए कि प्रॉपर प्राइवेसी और पर्सनल डेटा को प्रोटेक्ट करने की अप्रोच लानी चाहिए। अभी तक इनके पास प्रॉपर अगर कोई लॉ ही नहीं है तो फिर ये क्या करेंगे। इसके बाद है next assisted reproductive technology. Reproductive technology में असिस्टेंस का मतलब ये होता है, मान लीजिए कोई कपल हैं, उनको कोई या सिंगल भी हैं, उनको फर्टिलिटी इशूज हैं और उनको अपना प्रोजनी चाहिए, संतान चाहिए, और वो अडॉप्शन के ऑप्शन पे नहीं जाना चाहते हैं, अपने ही गैमीट से यानी कि स्पर्म या ओवम के थ्रू या स्पर्म और ओवम के थ्रू ही अपने बच्चे को पाना चाहते हैं, तो वहाँ पर वो असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी का सहारा ले सकते हैं। इसके लिए बिल आया था assisted reproductive technology ART regulation bill 2020 और इंट्रोड्यूस किया गया था लोकसभा में। ऑब्जेक्टिव क्या था कि स्टैंडर्डाइज करना प्रोटोकॉल को जो कि फर्टिलिटी इंडस्ट्री से रिलेटेड है, वो सारी जो इंडस्ट्री जो कि असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी को डील करती हैं उस इंडस्ट्री में के प्रोटोकॉल को रेगुलेट करना। इस इंडस्ट्री के दो पार्ट होते हैं, एआरटी क्लिनिक्स और एआरटी बैंक। क्लिनिक्स वो होते हैं जो कि लोगों को सुविधा प्रोवाइड करते हैं, मेडिकल हेल्प प्रोवाइड करते हैं, और एआरटी बैंक जो होते हैं जो गैमीट्स को स्टोर करते हैं। गैमीट का मतलब हो जाता है सेक्स सेल्स, गैमीट का मतलब ये होता है सेक्स सेल्स, और सेक्स सेल में दो टाइप के हो सकते हैं, ह्यूमन के केस में स्पर्म हो सकते हैं और ओवम हो सकते हैं। ये हो गया। अब हम देखें कि ये जो है, ये जो बिल है, ये थर्ड लेजिस्लेशन है इस टाइप का जो कि रिप्रोडक्टिव राइट ऑफ वुमेन से संबंधित है। इसके पहले जो आए थे दो, सरोगेसी रेगुलेशन बिल और medical termination of pregnancy amendment bill, जिसको मैडम ने सोशल इशू वाले बुकलेट में आपको ऑलरेडी पढ़ा रखा है। अब हम देखें क्या हो सकता है इन सब चीज़ों में। तो यहाँ पर आप देखें, मैंने आपको यहाँ तक सारा बेसिस बता दिया है।
अब देखें, हम्म, तो रेगुलेशन की बात है कि ART clinic and bank का रेगुलेशन कैसे होगा। तो इन सभी को रजिस्ट्रेशन कराना होगा एक नए रजिस्ट्री में जिसका नाम है national registry of banks and clinics of India. और कंडीशन क्या होंगी गैमीट डोनेशन के लिए और सप्लाई के लिए, ऑफरिंग ऑफ एआरटी सर्विसेज, ये भी इस बिल में बताई गई हैं। अगर कोई जो बच्चा जन्म लेता है एआरटी टेक्नोलॉजी के थ्रू, उसके भी कई राइट्स होंगे, उसको biological child of the commissioning couple माना जाएगा। आपको मैं एआरटी का बेसिक बताता हूँ सबसे पहले, ज़्यादा आपको समझ में आएगा। देखिए, अगर, अ, बच्चे जो हैं बनते हैं स्पर्म और ओवम के मिलने से, ओवम और स्पर्म जो हैं ये मेल से आता होगा और ये फीमेल से आती होगी। मेल का ये सिंबल है, फीमेल का ये सिंबल है। तो ये मेल से आता है, ये फीमेल से आता है और बच्चा बनता है। किसी कपल के केस में हो सकता है उसका स्पर्म जो है अच्छे से काम ना करता हो, स्पर्म जो है फर्टाइल ना हो, तो ऐसे केस में महिला जो है वो किसी डोनर से स्पर्म ले सकती है और उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और उससे बच्चे हो सकते हैं। उसी तरीके से अगर फीमेल का ओवम फर्टाइल नहीं है तो ओवम किसी डोनर से लिया जा सकता है। अब मान लीजिए कि दोनों के जो ये गैमीट्स हैं वो फर्टाइल हैं, लेकिन उनके रिप्रोडक्टिव सिस्टम में फॉल्ट है। फॉर एग्जांपल पहला फॉल्ट ये हो सकता है कि महिला के वजाइनल कैविटी जो है उसमें रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में ऐसा फॉल्ट है कि वो सीमेन को रिसीव नहीं कर रही है। तो फिर हम क्या कर सकते हैं, दोनों का स्पर्म और ओवम जो है उसको बाहर निकाल सकते हैं लैब में, उसको इन विट्रो फर्टिलाइजर फर्टिलाइजेशन करा सकते हैं, आईवीएफ करा सकते हैं, उसका इन विट्रो फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। उससे यानी कि फर्टिलाइजेशन का मतलब ये दोनों मिल जाएंगे और मिल के क्या बना देंगे, जाइगोट बना देंगे। जाइगोट सिंगल सेल स्टेज होता है, यही डेवलप होकर बाद में एम्ब्रियो यानी भ्रूण बना लेता है। तो ये हो गया एम्ब्रियो। अब इस जाइगोट को फीमेल के अंदर वापस ट्रांसप्लांट कर दिया जाएगा उसके यूटेरस में, तो ये हो गया। उसके अलावा ये हो सकता है कि फिर दोनों को हम मिक्स कराएं, लेकिन फर्टिलाइजेशन अभी होने से पहले ही महिला के फैलोपियन ट्यूब में इंट्रोड्यूस करा दें। महिला के रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आप देखें तो ये वजाइनल कैविटी हो जाती है, उसके ऊपर यहाँ पे सर्विक्स हो जाती है, सर्विक्स के ऊपर ये हो जाता है यूटेरस, और यूटेरस से कनेक्टेड होते हैं फैलोपियन ट्यूब्स, और फैलोपियन ट्यूब से कनेक्टेड होती हैं ओवरी दोनों साइड से। तो देखिए ओवरी में बनता है ओवम, और ओवम जो है फैलोपियन ट्यूब से ट्रेवल करके जाता है, और अगर यहाँ से इधर से स्पर्म जाएगा और स्पर्म के साथ मीट करता है फैलोपियन ट्यूब्स में यूजुअली, और फिर वो जाइगोट बनता है, और जाइगोट जो है वो आकर यहाँ स्टेब्लिश हो जाता है यूटेरस में। तो यही है। अगर मान लीजिए कि प्रॉब्लम हो रही है उसको, जो ओवम है उसको या स्पर्म को फैलोपियन ट्यूब तक जाने में प्रॉब्लम हो रही है, तो हम ओवम और स्पर्म का मिक्सचर जो है यहाँ पर डाल देंगे और वो जाइगोट बन के अपने आप यहाँ चला जाएगा। अगर टोटल एकदम से यहाँ पर ट्रांसप्लांटेशन का इशू है, फर्टिलाइजेशन यहाँ अंदर हो ही नहीं पा रहा है, तब बाहर ही हम फर्टिलाइजेशन कराएंगे, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, और जाइगोट को लाकर यहाँ ट्रांसप्लांट करा देंगे। तो ये है बेसिक ऑफ असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी। तो ये आपने समझ लिया। और मान लीजिए किसी केस में ऐसा हो कि यूटेरस ही कंप्लाई नहीं करता, वो जो जाइगोट बन रहा है या एम्ब्रियो का इनिशियल स्टेज है ब्लास्टुला, उसको ही एक्सेप्ट ना कर रहा हो, तो फिर क्या किया जा सकता है? तो किसी विलिंग वुमन को की मदद ये लोग ले सकते हैं और उसके यूटेरस में अपना जाइगोट ट्रांसप्लांट करा सकते हैं, वो मदर कहलाई जाएगी सरोगेट मदर। तो यहाँ पर देखिए जो स्पर्म और ओवम जो हैं, जो कमीशनड पेरेंट्स हैं उनके ही हैं, और जो मदर है वो बस असिस्टेड रिप्रोडक्टिव सिस्टम में बस असिस्टेंस का योगदान दे रही है, उसका डीएनए में कोई इस तरह से इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तो इसलिए जेनेटिकली जो है कमीशनड कपल का से ही जेनेटिकली वो बच्चा सिमिलर है। अगर किसी भी केस में जो कमीशनड पेरेंट्स हैं, बच्चा की डिमांड जिन्होंने की है उन्हीं का वो बच्चा लीगली माना जाएगा। किसी भी केस में कौन कौन से केस बन सकते हैं? पहला कि स्पर्म जो है डोनर का है, कहीं बाहर से स्पर्म डाला गया हो लेकिन ओवम जो है महिला का ही है, तो जाहिर सी बात है उस कपल में हाफ डीएनए जो है वही मदर का है, हाफ डीएनए किसी बाहर का है, तब भी वो बच्चा जो है लीगली बायोलॉजिकल चाइल्ड माना जाएगा उन दोनों का ही। अगर ओवम इसी तरीके से बाहर से लिया गया है तब भी वही होगा, दोनों का माना जाएगा। इवन सरोगेट का भी हेल्प लिया गया है तब भी वो बच्चा जो है कमीशनड पेरेंट्स का ही बच्चा माना जाएगा और उसको सारे राइट्स एंड प्रिविलेज मिलेंगे जो कि एक नेचुरल चाइल्ड के होते हैं। और जो डोनर है या सरोगेट है उसको पैटर्नल राइट्स नहीं मिलेंगे उस बच्चे के ऊपर। अब national and state level boards भी बनेंगे। जाहिर सी बात है नेशनल लेवल जो बोर्ड होगा वो क्या करेगा, पॉलिसी बनाएगा, और स्टेट लेवल बोर्ड जो है उसका इम्प्लीमेंटेशन, मॉनिटरिंग वगैरह करेगा, रेगुलेट करेगा। ठीक है, तो ये हो गया। ऑफेंसेज एंड पेनाल्टीज़ के बारे में देखते हैं। ऑफेंस जो होंगे इस परव्यू में, जैसे कभी हमने हाल ही में देखा था, कई बार ऐसा हुआ था, खासकर गुजरात के कई केसेज हुए थे कि विदेशी पेरेंट्स ने सरोगेट की हेल्प ली थी जो कि इंडियन थी, गरीब महिला थी। उसके बाद जब बच्चे, बच्चा हो गया, बच्चा जो है पेरेंट्स को पसंद नहीं आया तो वो छोड़कर चले गए। इसके कई केस हो चुके हैं इंडिया में। तो अगर बच्चे को अबैंडन कर देते हैं तो फिर ये इलीगल है। ठीक है, हम इसे एक्सप्लॉयटेशन अगर बच्चे करते हैं कि वो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन से हुआ है या सरोगेट के थ्रू हुआ है, कई बार साइकोलॉजिकली पेरेंट्स एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं कि उन्हीं का चाइल्ड है, तो फिर उसका एक्सप्लॉयटेशन स्टार्ट कर देते हैं, ये भी ऑफेंस में आएगा। अगर सेल किया जाए, परचेज किया जाए या ट्रेड किया जाए या इंपोर्ट किया जाए ह्यूमन एम्ब्रियो या गैमीट्स को, तो ये भी लीगल है। तो किसी भी तरीके से अगर जो गैमीट ऑब्टेन होंगे वो या तो खुद के हों या तो किसी डोनर के थ्रू विलिंगली लिया जाए, वहाँ पे पैसे का कोई लेन देन नहीं होना चाहिए, इंपोर्टिंग भी नहीं चलेगी।
और कोई इंटरमीडिएट नहीं हो सकता है डोनर को ऑब्टेन करने के लिए। जो पर्सन हैं जिनको बच्चा चाहिए वो अपने रिलेटिव, अपने जान पहचान के ही लोगों से ले सकते हैं, किसी कोई एजेंसी बीच में नहीं आएगी। अगर इसी तरीके से कोई जो कमीशनिंग कपल हैं या जो वुमेन है जो कि कमीशन कर रही है या जो भी गैमी डोनर है उसको एक्सप्लॉइट नहीं किया जा सकता है किसी फॉर्म में, न क्लिनिक के द्वारा न पर्सनस के द्वारा, किसी भी के द्वारा करें। और जो एम्ब्रियो बन गया है वो मेल पार्टनर के अंदर में या किसी एनिमल के अंदर में हम इंट्रोड्यूस या ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं, ये भी इलीगल है। बिल की ज़रूरत ही क्यों पड़ी? इंडिया जो है वो high one of the highest growing A R T centres में बनता जा रहा है और ए आर टी साइकिल बहुत ढेर सारी इंडिया में परफॉर्म की जा रही हैं और इनके नंबर बढ़ते जा रहे हैं और एक तरीके से मेडिकल टूरिज्म भी इस तरीके से बढ़ता जा रहा था। 2015 की अर्नस्ट एंड यंग स्टडी में देखें तो 27.5 मिलियन कपल जो कि रिप्रोडक्टिव एज में थे उनमें से करीब 1.1% यानी कि इतना 2,70,000 जो है इनफर्टाइल कैटेगरी में आते हैं और ये लोग जो हैं इनफर्टिलिटी इवेल्युएशन की ओर बढ़ते हैं, डॉक्टर से जाते हैं और सलाह लेते हैं। और इनमें से इनमें से जो सलाह लेने जाते हैं उनमें से करीब 20 से 25% को आईवीएफ करना पड़ता है और उन इसमें से इसमें से टोटल 1% जो है सरी सरोगेसी की ओर आगे बढ़ते हैं। इंडिया जो है one of the major centres of the global fertility industry उभर के आ रहा है। मेडिकल टूरिज्म भी इंडिया के इसलिए बढ़ रहा है और हमारे कंट्री में कोई standardise protocol and reporting system नहीं है इसके लिए। समय रहते ये बिल अगर पास हो जाए तो फिर ज़रूर फ़ायदा होगा। अब facilitating effective implementation of other laws, इसमें क्या होगा कि जो भी बिना रजिस्ट्रेशन या बिना डेटाबेस के जो मेडिकल इंस्टीट्यूशन और क्लिनिक हैं जो कि ऐसी सर्विस प्रोवाइड करेंगे उनको अभी तक रोकना काफ़ी मुश्किल हो रहा था। और जो सर्वि सरोगेसी और अबॉर्शन जैसे कि जो कि सरोगेसी रेगुलेशन बिल 2019 और medical termination of pregnancy amendment bill 2020 के तहत जो चेंजेस हुए हैं, ये वाला बिल फर्दर उसको एक प्लेटफॉर्म पे लाता है। ऐसे क्लिनिक्स को यूजुअली एक रजिस्टर मेंटेन करने की बात करता है जिससे सारे जो रूल हैं वो स्ट्रेंथन हो जाते हैं। ए आर टीज के बहुत जो टाइप हो सकते हैं, मैंने आपको आई वी एफ बता दिया है। आई वी एफ में स्पर्म एंड ओवम का हम बाहर उसकी मिक्सिंग करा के फर्टिलाइजेशन करा देते हैं। फर्टिलाइजेशन से वो जाइगोट बन जाता है और जाइगोट को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। इस टेक्निक को कहा जाता है embryo transfer. In vitro fertilization plus embryo transfer total technique होती है। गैमीट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफ़र गिफ्ट, ऐसे केसेज में जहाँ पर वेजाइनल कैविटी से जो स्पर्म है वो ऊपर चढ़ नहीं पाते हैं। तो इस केस में हम क्या करते हैं, स्पर्म और ओवम को बाहर ही निकालते हैं और दोनों को मिक्स कर देते हैं, लेकिन जाइगोट फर्टिलाइजेशन होने से पहले ही वापस फैलोपियन ट्यूब में डाल सक देते हैं और जिससे वो यहीं जाइगोट बनता है और ट्रांसप्लांट हो जाता है। इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन, कई बार ऐसा होता है कि वेजाइनल कैविटी जो है सिर्फ यहीं तक जो है स्पर्म को नहीं ले जा पाती है और बाकी जगह ले जा सकती है, तो उसमें ट्यूब के थ्रू सीमेन यूटेरस में डायरेक्ट इंसर्ट कर दिया जाता है एट द टाइम या just before the time of ovulation, क्योंकि फैलोपियन ट्यूब में ओवम को ट्रेवल करने में करीब तीन दिन लगते हैं, तो या ओव्यूलेशन के टाइम या कुछ दिन पहले डालने से भी काम बन जाता है। यूजुअली स्पर्म जो है फोर्टी एट आवर्स तक एक्टिव रहते हैं। इसी तरीके से जेस्टेशनल सरोगेसी जो है वो क्या होती है कि आईवीएफ में बच्चा जो है क्रिएट किया कर लिया जाता है और जो मदर होती है वो एक्चुअल जो मदर होती है उसका यूटेरस जो है एम्ब्रियो को कैरी नहीं कर सकता है, इसलिए एक बाहर से एक महिला जो कि डोनर होती है, डोनर का मतलब कहें वॉलंटियर होती है, उसके यूटेरस में हम ट्रांसप्लांट कर देते हैं, तो उसको जेस्टेशनल सरोगेसी कहा जाता है, यानी जिसको नॉर्मली सिर्फ सरोगेसी ही कहा जाता है। और मदर जो बाद में जो कि यूटेरस में अपने एम्ब्रियो को नौ महीने रखती है उसको जेस्टेशनल कैरियर या सरोगेट मदर कहा जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है, बहुत ही ज्वलंत मुद्दा है, जीएम क्रॉप्स का। हमारे कंट्री में जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप पे काफ़ी ज़्यादा विवाद है। मैंने आपको रिसेंट में करंट अफेयर में पढ़ाया भी था डी एम एच वन का, डी एम एच इलेवन का, sorry D M H eleven Delhi university के दीपक पेंटल के द्वारा डेवलप की गई मस्टर्ड की इम्प्रूव्ड जेनेटिकली मॉडिफाइड वैरायटी है। इसके बारे में मैंने आपको डिटेल बताया था, तो अभी काम में आएगी। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप का क्या मतलब होता है, यहाँ पर जो डिफिनीशन दी है बहुत नैरो डिफिनीशन है। इसमें इन्होंने ये कहा है कि जो क्रॉप्स रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के द्वारा बनाई जाती हैं उसको हम जीएम क्रॉप कहते हैं। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या होती है, प्लांट का अगर ये एक्चुअल डीएनए है तो इस डीएनए में हम बाहर से एक जीन ला के, एक या कई जीन ला के डाल दें, कुछ डीएनए सीक्वेंस जा बाहर से ला के अगर डाल दें तो इसको हम कहते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। लेकिन जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप का ये मतलब होता है कोई भी क्रॉप जिसका जीनोम जो है मॉडिफाइड किया गया हो थ्रू आर्टिफिशियल मीन्स। इसमें क्या हो सकता है, पहला कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर दिया हो, हमने क्रिस्पर कैस सिस्टम का इस्तेमाल करके कोई हिस्सा ही काट के निकाल दिया हो, बस ये काट के निकाल दिया हो, बाहर से कुछ डाला ना हो, इतना डिलीट कर दिया हो, एक छोटे से हिस्से को हमने थोड़ा सा एडिट कर दिया हो, बस एक आध लेटर चेंज कर दिया हो, तो ये सारे किसी भी प्रकार से जीनोम को अल्टर किया गया हो, अल्टर करने के बाद ब्रैकेट में आप लिख सकते हैं एडेड, डिलीटेड, एडिटेड, तो वो हो जाती हैं जीएम क्रॉप्स। तो ये हो जाएगी प्रॉपर फुल डिफिनीशन। हमारे कंट्री में जीएम क्रॉप्स क्या हैं, क्या स्टेटस है। हमारे कंट्री में अभी तक सिर्फ एक जीएम क्रॉप को ही मिला है अनुमति ग्रो कराने का कॉमर्शियल लेवल पे, वो है बीटी कॉटन, जिसमें जो जीन पाई जाती है उसका नाम है cry one A C gene Bollgard one. BT का मतलब होता है बेसिलस थ्यूरिंजेंसिस। बेसिलस थ्यूरिंजेंसिस एक बैक्टीरिया है जो कि एक प्रोटीन बनाता है जिसको कहते हैं क्रिस्टल प्रोटीन। क्रिस्टल प्रोटीन की जो जीन होती है उसको कहते हैं क्राई जीन। और क्राई जीन बहुत टाइप के हो सकते हैं, cry one two three A B C इस तरीके से नाम होता है। बड़ा ग्रुप है क्राई जीन का, तो इसलिए जो हम यहाँ पर जीन यूज कर रहे हैं क्राई ग्रुप का, वो होती है क्राई वन ए सी जीन। तो ये जो क्राई जीन या क्रिस्टल प्रोटीन जो उस जीन से बनता है, क्या करता है, ये जो कुछ इंसेक्ट होते हैं उनके लार्वा को किल कर देता है, उनके लिए जहरीला होता है। तो जाहिर सी बात है अगर ये वाला जीन हम अपने प्लांट में डाल दे रहे हैं तो उस प्लांट के अंदर ऐसी प्रोटीन्स बनेंगी जो कि इन कुछ खास टाइप के इंसेक्ट के लार्वा को किल सक, कर सकती हैं। इसका मतलब जो पौधा है वो इंसेक्टिसाइडल टेंडेंसी रख रहा है, यानी वो पौधा जो है पेस्ट रेजिस्टेंट हो गया है। अगर कोई बीमारी हम पौधे की जानते हैं जो कि इंसेक्ट से लगती है, उसके खिलाफ उसके लिए जो सूटेबल क्राइजीन अगर हम डाल दें पौधे में तो वो पौधा उस इंसेक्ट के खिलाफ रेजिस्टेंट हो जाना चाहिए। तो ये है सबसे बेसिक बीटी टेक्नोलॉजी का। ये काफ़ी ओल्ड टेक्नोलॉजी है, नई टेक्नोलॉजी नहीं है। और हमारी जो कंट्री है वो वर्ल्ड में फोर्थ पोजीशन पे आती है टोटल एरिया जिसमें हम जीएम क्रॉप ग्रो कराते हैं उसके बेसिस पे। बीटी कॉटन के बारे में ऐसा कहा जाता है कि इसने सिग्निफिकेंटली इम्प्रूव कर दिया है फार्म इनकम को और इंडिया को कॉटन इंपोर्टर से बना दिया है कॉटन एक्सपोर्टर। ये हाईली डिबेटेबल चीज़ है। क्यों? क्योंकि जब हम बीटी कॉटन को ला रहे थे इंडिया में तो उसके साथ ही हमारे यहाँ कुछ चीज़ें और भी इम्प्रूव हुई थी, जैसे सिंचाई की टेक्नोलॉजी भी हमारे इम्प्रूव हुई थी, नई इम्प्रूव्ड खादें भी आई थी, खाद मतलब फर्टिलाइज़र भी आई थी, और अन्य टेक्नोलॉजी साइंटिफिक ग्रोइंग मेथड और सॉइल में ऑर्गेनिक मैन्योरिंग, सॉइल में ऑर्गेनिक कंटेंट को मेंटेन करना, ये सब बड़े पैमाने पे प्रैक्टिस में लाना स्टार्ट हो गया था। पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो आई थी वो थी हमारे यहाँ समय पे कम से कम गांव के इलाकों में बारह घंटे बिजली रहना स्टार्ट हो गई थी। अब बारह घंटे बिजली रहती थी तो वो लोग प्रॉपर सिंचाई तो कर लेते थे। उसके पहले जब उनके पास हफ्ते में एक दो दिन ही बिजली आती थी तो वो ज़्यादा सिंचाई नहीं होती थी, तो सिंचाई का एरिया भी उस दौरान बढ़ा था। तो सिर्फ बीटी कॉटन ही एकमात्र रीज़न नहीं है जिसके वजह से कंट्री का कॉटन जो है उसकी प्रोडक्टिविटी काफ़ी बढ़ गई है। अब हम देखें बीटी कॉटन जो है वो हमारे कंट्री में उसका प्रयोग बढ़ते जा रहा है और 2018-19 में खरीफ सीजन में 88.27% ऑफ द टोटल 122.38 लाख हेक्टेयर में इतना बीटी कॉटन ही ग्रो किया गया था। तो ये है, यहाँ पर कुछ समरी भी दी हुई है जिसमें परसेंट जो है सही नहीं है। तो फिर ये है कि इंडिया में काफ़ी ज़्यादा धीरे धीरे हो रहा है, कई जगह पे फील्ड ट्रायल भी हो रहा है, जैसे इन जगहों पे मस्टर्ड का ट्रायल हुआ था, यहाँ भी मस्टर्ड का ट्रायल हुआ था, मेज का ट्रायल यहाँ पर हुआ था, कॉटन का ट्रायल यहाँ हुआ था। तो यानी कि कहाँ कहाँ पे कल्टीवेशन या इनका ट्रायल चल रहा है ये मैप दिया हुआ है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। कंट्रोवर्सी भी यहाँ दी हुई है, सारी चीज़ें हम अभी डिटेल में डिस्कस करते हैं। उससे पहले यहाँ देखिए, तो हमारी कंट्री में स्ट्रिंजेंट रेगुलेशन रिक्वायर्ड है, efficacy, biosafety, environmental safety, socio economics benefit, इन सबके मद्देनज़र रखते हुए रिसेंट में हमारे कंट्री में बीटी ब्रिंजल को लेकर काफ़ी बहस चली थी, गोल्डन राइस को लेकर भी काफ़ी बहस चली थी, लेकिन बीटी ब्रिंजल को लेकर काफ़ी बहस चली थी। क्या क्या पॉलिसी फ्रेमवर्क हैं जीएम क्रॉप्स को लेकर? तो इंटरनेशनल लेवल पे कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन, कोडेक्स जिसको शॉर्ट में कहा जाता है, वो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन और डब्ल्यू एच ओ मिल के इन्होंने बनाए हैं और इसी के अंडर में आया था जीएम फूड 2003 का रेगुलेशन, जिसने बताया था जीएम फूड को किस तरीके से हमें हैंडल करना होगा और उसके लिए क्या फ्यूचर पॉलिसीज होनी चाहिए। हमारे कंट्री में है GEAC, genetic engineering appraisal committee, इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1989 में, मिनिस्ट्री ऑफ इन्वायरमेंट के अंडर में आता है। ये अप्रूव करता है किसी भी जीएम क्रॉप के कॉमर्शियल कल्टीवेशन को, साथ ही साथ मैन्युफैक्चर, इंपोर्ट, सेलिंग या प्रोसेस्ड फूड जो कि जीएम इंग्रेडिएंट से बनते हैं, उन सब के लिए इसी से हमें अप्रेजल लेना होता है, यानी कि जाके इसको सबमिट करना होता है और यही पास करती है तभी ऐसा होता है। जो डी एम एच इलेवन के केस में हमने देखा था, रिसेंट में मैंने आपको पढ़ाया भी था, हुआ ये था कि इसी कमेटी ने पास किया था डी एम एच इलेवन को। उसके बाद क्या हुआ था, बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो गई थी। क्यों हो गई थी देखिए, अब ये आप समझ रहे होंगे गवर्नमेंट बॉडी है, बहुत ही साइंटिफिक बॉडी होगी, लेकिन जब इसने डी एम एच इलेवन को अप्रूवल दिया था सिर्फ दो चीज़ों के बेसिस पे दिया था, इन विट्रो टेस्टिंग और बायो इन्फॉर्मेटिक्स एनालिसिस। तो इनके बेसिस पे दिया था, इन्हीं दो के बस बेसिस पे एनालिसिस दिया था। कोई भी बेसिक साइंस वाला पर्सन भी आपको बता देगा कि ये दोनों जो हैं ये थ्योरेटिकल अप्रोच हैं, इसको आप मतलब ये कह सकते हैं कि लैब में ही हम चेक कर सकते हैं, बाहर फील्ड में क्या हो रहा है, पॉपुलेशन लेवल पे क्या होगा हम बिल्कुल नहीं बता सकते हैं। सेम ऐसे वैक्सीन के साथ है, जैसे वैक्सीन अभी फर्स्ट ट्रायल ही क्लियर कर रही है तो लोग बता दे रहे हैं कि बहुत बड़ी वैक्सीन हो जा रही है, इतना परसेंट उसकी सेफ्टी है, ये सब चीज़ें अभी से ही बताने लग रहे हैं, तो ये चीज़ गलत है। सेम इसके साथ भी इन्होंने यही किया था। तो फिर उसके बाद बहुत सारा विरोध स्टार्ट हो गया और फिर डी एम एच इलेवन को फर्दर सेफ्टी एनालिसिस हो रही है। अब इस समय दो हज़ार दो, सॉरी, दो हज़ार बीस में इसका डेटा आने की बात थी, लेकिन अभी तक आया नहीं है। तो फिर देखिए और क्या चीज़ होता है। साथ ही साथ रूल्स भी हैं, जैसे rules for the manufacture, use, import, export, storage of hazardous micro organism, genetic engineered organism और सेल्स 1989, जिसको शॉर्ट में कहा जाता है रूल्स 1989। ये आते हैं इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर में, और ये क्या करते हैं, किसी भी इस टाइप की इन सारे चीज़ों के अगर रिसर्च करने हैं या कोई इस, उनका एप्लीकेशन करना है जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म का, या उनसे कोई प्रोडक्ट बनाना है, तो उनका ये रेगुलेशन करते हैं। इसी तरीके से अगर जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड का हमें इंपोर्ट करना है तो हमें ये दो लॉज के अंदर में आ जाता है, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 और food safety and standards act of सिक्स, इन दो के अंदर में आ जाता है। अब बेनिफिट्स क्या क्या हैं जेनेट जीएम क्रॉप के, देखा जाए यहाँ पर इन्होंने जो लिखा है काफ़ी फनी तरीके से लिखा है, देखते हैं। सबसे पहले आ जाएगा ये इम्प्रूव करते हैं इकोनॉमिक कंडीशन को। अब किसकी इकोनॉमिक कंडीशन को ये इम्प्रूव करते हैं, ठीक है। इंडिया में देखिए क्या बीटी कॉटन के आने से सही में लोगों की इकोनॉमिक कंडीशन इम्प्रूव हो गई है? अगर ऐसा है तो किसान जो हैं जो बीटी कॉटन को ग्रो करते थे वो सुसाइड क्यों कर रहे हैं? सेम ऐसे ही क्या इकोनॉमिक की ये बात कर रहे हैं तो ये कंपनीज की इकोनॉमिक सही हो गई है, ठीक है। ये तो जाहिर सी बात है कंपनीज की ज़्यादा इकोनॉमिक सही हुई है। मैं आपको ये बताऊँ, आपको ये देखिए इंडिया में बीटी कॉटन है, ठीक है, हम उसको खाते नहीं हैं, फिर भी बीटी ब्रिंजल जो है लाया जा रहा है और गवर्नमेंट पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है कि वो इसकी टेस्टिंग करें, बार बार टेस्टिंग करें। आपने कभी सुना है बीटी अनियन? आपने नहीं सुना होगा। पर कंट्री में हमें इस समय देखें, जहाँ भी अगर महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा वो ब्रिंजल बोते हैं, वहाँ पर भी वो ठीक ठाक ही ब्रिंजल बो रहे होते हैं, उनके फसल को कीड़ों के द्वारा बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। लेकिन हम देखते हैं बीटी ओनियन को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन की जरूरत है, इसकी प्राइस तो बहुत ज़्यादा अप डाउन वॉलेटिलिटी इसके प्राइस में बहुत ज़्यादा है, बीटी ओनियन कोई नहीं ला रहा है, ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए है कि ये जो बीटी टेक्नोलॉजी अभी तक डेवलप हो रही हैं वो आज से नहीं डेवलप हो रही है, सेवेंटीज़ से डेवलप हो रही हैं, और वो जिस तरीके से डेवलप हो रही हैं वो है रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज बेस्ड टेक्नोलॉजी से, ओल्ड स्टाइल बायोटेक्नोलॉजी कह सकते हैं। जो इस समय जो ज़्यादा चल रही है वो हम जानते हैं वो है क्रिस्पर टेक्नोलॉजी। क्रिस्पर में हम मन चाहे जगह पे काट सकते हैं, लेकिन रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज पे जहाँ भी उसकी साइट होती थी खास वहीं पर वो इंजेक्ट कर सकता था जो हम जीन उसको दे रहे थे इंजेक्ट करने के लिए। तो अब ये अंतर क्या क्रिएट हुआ? तो अंतर ये क्रिएट हुआ कि रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज वाली जो टेक्नोलॉजी अभी तक लोग ट्राई करके डिफरेंट वैरायटी बनाने की कोशिश कर रहे थे, इक्का दुक्का इक्का दुक्का ही फसलों में सक्सेसफुल हुई। यानी कि हम इवन चना जो होता है हमारा, चने में भी चिकपी चिकपी में भी सही से हमने जीन सब इंसर्ट कराने में सक्षम नहीं हुए हैं। अनियन वगैरह आप छोड़ दीजिए, बाई चांस उन्होंने कॉटन में डाल दिया, बाई चांस उन्होंने अनियन में डाल दिया, तो उन्होंने फिर उसको बेचने के लिए सरकारों पे दबाव बनाना, फील्ड ट्रायल कराना, मास मूवमेंट क्रिएट करना, ये सब स्टार्ट कर दिया। रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियस टेक्नोलॉजी अपने आप में थोड़ा इसमें अनरिलायबिलिटी रहती है, ये सारे बायोटेक्नोलॉजी वाले जानते हैं। अनरिलायबिलिटी ये है पहला, कुछ जनरेशन बाद जो जीन हम इंसर्ट किए रहते हैं कई बार लॉस्ट हो जाती है, ऐसा देखा भी गया है फील्ड में बीटी कॉटन के साथ कि जीन जो है इंसर्ट जो है वो लॉस्ट हो जाता है, गायब हो जाता है, कहीं कहीं चला जाता है। और क्रिस्पर टेक्नोलॉजी इस समय नई है, आरी टेक्नोलॉजी जो है ओल्ड है, और हम अभी जो ये जो बीज हमारे पे थोपी जा रही हैं वो ओल्ड टेक्नोलॉजी वाली हैं। बीटी ओनियन जो इस समय एक्चुअल में ज़्यादा रिक्वायर्ड होना चाहिए वो तो नहीं आ रहा है, लेकिन बीटी ब्रिंजल ज़बरदस्ती लाया जा रहा है। ब्रिंजल से लोगों को कितना न्यूट्रिएंट मिलता होगा, ब्रिंजल कितने मेजर हमारे रेसिपीज में या कल्चरल इंपॉर्टेंस रखता है कि हमको ब्रिंजल को लेके इतना हमारे कंट्री में बहस स्टार्ट हो गई थी। तो आप इसके पीछे की इकोनॉमिक्स सोचिए, कहाँ से आता है और किस तरीके से ये प्रभावित करता है हम लोग को। लिखा है बेटर टॉलरेंस होती है, जीएम क्रॉप्स की बेटर टॉलरेंस नहीं होती है।
ये फैक्ट है। ऐसा क्यों, कैसे होता है? मैंने आपको पिछले के पिछले वीडियो में जिसमें मैंने आपको जीनोमिक्स बताया होगा, उसमें मैंने आपको एपिजीनोमिक्स बताया होगा। एपिजीनोमिक्स इसमें क्या होता है कि इन्वायरमेंट के प्रभाव से जीनोम जो है हमारा वो एक्सप्रेस करता है, यानी जीनोम के अंदर जितनी जीन होती हैं वो अपने आप नहीं एक्सप्रेस हो जाती हैं। जीन प्लस इन्वायरमेंट ये दोनों मिल के जाके बाहर इफेक्ट दिखाते हैं। जो बाहर आपको लक्षण दिखते हैं वो सारे फल का बड़ा होना, छोटा होना, ये सब इस तरीके से इन्वायरमेंट के प्रभाव की वजह से होते हैं। सनलाइट नहीं है तो कितना भी उसमें अच्छी जीन होगी तो फल थोड़ी बन जाएगा, उसकी पत्तियाँ थोड़ी स्ट्रांग हो जाएंगी। तो यही है, इन्वायरमेंट बहुत ज़रूरी है। तो यही एपिजेनोमिक्स होता है कि कुछ जीनोम के बाहर भी कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं हमारे सेल के अंदर, कुछ प्रोटीन या ऐसे एक्सप्रेशन फैक्टर, प्रोटीन में केमिकल चेंजेस, इंजाइम्स में केमिकल चेंजेस, सरफेस केमिस्ट्री में कुछ केमिकल चेंजेस, जिसके वजह से टोटल एक्सप्रेशन जो है वो देखने को मिलता है। अब हम जब कोई पौधा जो फील्ड में हमेशा ग्रो करता रहता है, वो फील्ड में ग्रो करने के एकदम लायक होता है। उसने बरसात देखी होती है, उसने उसमें सूखा देखा होता है, उसने हर चीज़ धूप देखी होती है, तो वहाँ पे वो रजिस्ट कर सकता है। जब हम कोई चीज़ लैब में डेवलप कराते हैं तो हम उसको आर्टिफिशियल कंडीशन में रखते हैं, और आर्टिफिशियल कंडीशन में उसको जब ग्रो कराते हैं तो वो हो जाता है वीक प्लांट। उसके बाद वीक जब हो जाता है, हम बीज डेवलप कर लेते हैं, तो उसको कई जनरेशन तक हम फील्ड में ग्रो कराते हैं, बारिश, धूप, इन सब कंडीशन में, तो उसको कहा जाता है हार्डनिंग। और जब हम हार्डनिंग कर देते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि उसका एपिजीनोमिक्स जो है वो थोड़ा कंप्लीट हो जाता है और वो सहने की क्षमता वापस डेवलप कर लेता है। इन्वायरमेंट के हार्श क्लाइमेट को, कोल्ड हीट, ड्राउट, सैलिनिटी, इनको सहने की क्षमता वापस डेवलप कर लेता है। लेकिन जो जनरेशन से फील्ड में रहा है वो ज़्यादा रोबस्ट हो गया, यानी वाइल्ड, वाइल्ड टेक जो वैरायटीज हैं जो पहले से पाई जाती हैं वो ज़्यादा हार्ड होंगी, या जो हमने आर्टिफिशियली डेवलप किया और कुछ जनरेशन को बस आर्ट, आ, इस तरीके से हार्ड कंडीशन में ग्रो कराया है वो होंगी। तो इसका कोई डेटा है नहीं, पर कॉमन सेंस जो है यही बताती है कि better tolerance to harsh condition नहीं हो सकती हैं। और हार्श कंडीशन को झेलने वाली जो वैरायटीज़ डेवलप की जाती हैं यूजुअली वो वैरायटीज़ अब धीरे धीरे जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू हम बनाने की ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं। अभी तक जो हार्श कंडीशन को झेल सकने वाली वैरायटीज़ थी वो हाई यील्डिंग वैरायटीज़ थी। High yielding variety GM varieties नहीं होती, मैं आपको बता दूँ। गेहूं चावल की जो हम उन्नत किस्म की वैरायटीज यूज करते हैं वो जेनेटिकली मॉडिफाइड नहीं होती हैं, वो दो अच्छी वैरायटीज़ का क्रॉस होती हैं। एक वैरायटी होगी जो कि बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंट होगी हार्श इन्वायरमेंट के लिए, और एक होगी जो कि बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिविटी देती होगी, बहुत ज़्यादा उसके बीज बड़े होते होंगे, तो दोनों का क्रॉस करा देंगे तो जो बाई चांस जो उनका प्रोजिनी बनेगा वो बहुत ज़्यादा बड़े बीज भी देगा और वो बहुत ही ज़्यादा टॉलरेंट होगा हार्श इन्वायरमेंट का। तो वो सारी जो ये गुड क्वालिटी है ना, बेटर टॉलरेंस, वो हाई यील्डिंग वैरायटीज का लक्षण है, वो जीएम क्रॉप्स की लक्षण नहीं है।
और improved crop protection, crop protection बढ़ सकता है जिस डिजीज़ के लिए उसको हमने रेजिस्टेंट बनाया है। दो चीज़ों को हम देखें, हम जीएम टेक्नोलॉजी से क्या कर रहे हैं, हम जीएम टेक्नोलॉजी से उसको इंसेक्ट के लिए रेजिस्टेंट बना दे रहे हैं। उसी तरीके से हम पौधों को हर्बिसाइड के लिए भी रेजिस्टेंट बना सकते हैं। हर्बिसाइड रेजिस्टेंट वाला अभी जस्ट केस आने वाला है, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और इसी तरीके से food security for the growing population भी बढ़ सकती है। अगर हम पूरा नज़रिया देखें तो ग्रोइंग पॉपुलेशन के लिए अगर हमें फूड सिक्योरिटी बढ़ानी है तो हमें एक्चुअल में सॉइल पे काम करना होगा, जैसा कि रिसेंट फूड साइंटिस्ट ने कहा भी है। और अगर हम सॉइल पे काम करेंगे, सॉइल हेल्थ को मेंटेन रखेंगे, इसके ऑर्गेनिक कंटेंट को फुलफिल करके रखेंगे, तो फिर फसल जो है वो ज़्यादा अच्छे से ग्रो करेगी। और उसके साथ जो भी सारे बैड इवेंट हो सकते हैं, चाहे वो बीमारी हो, पेस्ट की समस्या हो, न्यूट्रिएंट डिप्लीशन हो, ये सारी चीज़ें कम हो सकती है अगर सॉइल की क्वालिटी ज़्यादा इम्प्रूव है। इसी तरीके से ये कहें हैं कि जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप जो होती हैं वो इम्प्रूव्ड यील्ड देती हैं। ऐसा देखा गया है यूजली कि अगर उन पे खास टाइप के कीड़े नहीं लग रहे हैं तो उनकी यील्ड बढ़ जाएगी, और इसीलिए अगर वो इंसेक्ट से रेजिस्टेंट हैं तो हमें बाहर से कीटनाशक देने की ज़रूरत नहीं है, तो वो लेस लेबर इनपुट रिक्वायर करती हैं। तो ये बात सही बिल्कुल हो सकती है। इम्प्रूव्ड प्रोसेसिंग कैरेक्टरिस्टिक, जैसे कि इन्होंने कहा है कि उनमें वेस्ट कम क्रिएट होता है, पर ऐसा कैसे है कि वेस्ट कम क्रिएट होता है? हमने जीएम क्रॉप ऐसी नहीं बनाई है कि उनमें कम पत्तियाँ होती हैं या उनकी स्टेम शॉर्ट होती है। ऐसी जीएम क्रॉप बनाई जा सकती हैं, लेकिन यहाँ पर जीएम टेक्नोलॉजी जिनकी हम बात कर रहे हैं वो एटलीस्ट उस तरीके से नहीं है कि कम वेस्ट जनरेट करती हैं। एक्चुअल में जीएम क्रॉप जो है एज ए वीड भी ग्रो करने लगती है बहुत जगहों पे, तो खुद ही वो जीएम क्रॉप जो है वो वेस्ट जनरेट करती है। Prevention of loss of species to endemic disease, इसका ये मतलब है जैसे मान लीजिए अगर किसी एरिया में, ये आपका एरिया है बड़ा सा, कई ज़िले हैं, इसमें कुछ डिजीज़ पाई जाती है जिसकी वजह से हम यहाँ पर ग्रो नहीं करा पा रहे हैं कॉटन, तो बीटी कॉटन हमने उसी डिजीज़ के लिए अगर बना ली है तो वो कॉटन हम इस इलाके में भी ग्रो करा सकते हैं। तो ये वाला चीज़ हम करा सकते हैं यहाँ पर। Benefits to the soil of no till farming practice, इन्होंने ये लिखा है कि जीएम क्रॉप अगर हम लगाएंगे तो हम नो टिलेज वाली फार्मिंग करा सकते हैं। लॉजिकली सही नहीं है क्योंकि नो टिलेज फार्मिंग का जी, जीएम क्रॉप या जेनेटिकली मॉडिफाइड किसी भी टाइप के क्रॉप से लेना देना नहीं है। लो टिलेज फार्मिंग जो है अपने आप में सस्टेनेबल टेक्नोलॉजी है और उसका इस्तेमाल हम हाई यील्डिंग वैरायटी साथ भी कर सकते हैं और वाइल्ड वैरायटी के साथ भी कर सकते हैं, यानी जो नेचुरली प्रकृति में पाई जा रही थी वैरायटीज उनके साथ भी कर सकते हैं। तो नो टिलेज का जीएम क्रॉप से कोई लेना देना नहीं है।
ये रिड्यूस कर देता है use of pesticide and herbicide, ये हो सकता है। अब हर्बिसाइड वाला केस मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे हमने पेस्टिसाइड का देख लिया, क्यों पेस्टिसाइड कम यूज करना पड़ रहा है, क्योंकि पौधा खुद ही से पेस्टिसाइड बना रहा है। इसी तरीके से हम एक पौधा बना सकते हैं जिसमें हर्बिसाइड की भी जीन डाल दें, तो क्या होगा, हर्बिसाइड रेजिस्टेंट की जीन, रेजिस्टेंस की जीन डाल दें। इसका ये मतलब हो गया, अगर ये पौधा है इसमें हर्बिसाइड का रेजिस्टेंस वाली जीन है, तो हर्बिसाइड को बाहर से छिड़केंगे पौधे के ऊपर तो फिर हर्बिसाइड इस पे काम करेगा नहीं और ये पौधा मरेगा नहीं। लेकिन आसपास जो खरपतवार हर्ब्स ग्रो कर रही होंगी वो रेजिस्टेंट नहीं है तो वो मर जाएंगी। तो ये है हर्बिसाइड रेजिस्टेंस। तो अगर कोई पौधा हर्बिसाइड रेजिस्टेंट हो गया है तो फिर हम बाहर से हर्बिसाइड डालेंगे तो मैनुअल वीडिंग नहीं करना पड़ेगा, खुद से हमें हर्ब्स निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से लेबर कास्ट हर्बिसाइड के केस में कम हो जाता है। इसका नुकसान भी है जो कि आगे देखते हैं। जीएम वैरायटी के बहुत ज़्यादा कंसर्न है, इनको बताया जाता है कि अनसेफ फॉर कंजम्पशन होना चाहिए और इस बात पे काफ़ी कंट्रोवर्सी है। क्यों कंट्रोवर्सी मैं बताता हूँ। जैसे क्रिस्टल प्रोटीन जो है वो ही क्यों यूज़ की जाती है, एक तो ये एक टाइप का भले इंसेक्टिसाइड है लेकिन ये प्रोटीन फॉर्म में है और ऐसा कहा जाता है कि डिफरेंट एनिमल या ह्यूमन जो है वो जब इसको खाते हैं तो प्रोटीन पेट में डाइजेस्ट हो जाती है और अपना अपना जो इसका इंसेक्टिसाइडल फंक्शन होता है वो लॉस हो जाता है। पर ये किस हद तक सही है? अगर हमारे हम उस जनरेशन की ओर बढ़ रहे हैं जहाँ पर हम आर्टिफिशियल कलर फूड में नहीं चाहते हैं, हम फूड में प्रिजर्वेटिव नहीं चाहते हैं, तो हम फूड में एक पेस्टिसाइड क्यों चाह रहे हैं? ठीक है, भले वो कितना भी सेफ हो, हम उसको चाह ही क्यों रहे हैं अपने फूड में। तो ये बात हो जाती है। और कोई लिमिटेड एविडेंस भी मिले हैं कि जो क्राई प्रोटीन है वो ह्यूमन और एनिमल हेल्थ पे इम्पैक्ट छोड़ती है। अगर हम इसको खा के तो सेफ रह सकते हैं, लेकिन सूंघ के सेफ नहीं रह सकते, क्योंकि पौधा जो है, पौधे के पॉलन ग्रेन्स में भी जाहिर सी बात है क्रिस्टल प्रोटीन पाई जाती होगी। पॉलन ग्रेन एयर में रहता है और हम उसे सूंघ लेते हैं तो कई टाइप की हेल्थ प्रॉब्लम हमें हो सकती है। उसी तरीके से पेस्टिसाइड पॉइजनिंग भी हो सकती है। अगर कोई प्लांट है जेनेटिकली मॉडिफाइड जो कि रेजिस्टेंट है हर्बिसाइड के लिए, अब क्या होता है कि बहुत बार ऐसे प्लांट को जब ग्रो कराया जाता है तो खेत का प्रोटोकॉल क्या है कि हर्बिसाइड रेजिस्टेंट क्रॉप ग्रो कराओ और बाहर से हर्बिसाइड डालो। तो बहुत से किसानों ने ग्लाइफोसेट डालना स्टार्ट कर दिया। ग्लाइफोसेट जो है उसको उन्होंने फिर उनके फूड में चला गया, उनके सूंघने में चला गया और उनसे काफ़ी हेल्थ हजार्ड हुई। ग्लाइफोसेट पे काफ़ी लंबा वीडियो है, आप Shankar IAS वाली बुक जो बुक पे वीडियो है उसमें आप जाके देख सकते हैं, वहाँ पे है। ठीक है, उसके अलावा मोनोपोलाइजिंग द मार्केट, जो ये कंपनी जो सीड बनाती हैं, एक तो सीड तो ऑलरेडी महंगी हैं, इतना इवन कई बार महंगी हो जाती हैं कि अगर हम ट्रेडिशनल सीड का यूज करें प्लस हम पेस्टिसाइड का भी यूज करें, दोनों को मिला के जो कॉस्ट बनेगा वो फिर भी कम होगा सिर्फ इनके हाई इनके जो जीएम सीड से।
ऐसा भी होता है मार्केट में देखा जाए तो। सब्सिडाइज्ड अगर पेस्टिसाइड मिल रहा है और सब्सिडाइज ट्रेडिशनल सीड हम ले रहे हैं तो जीएम सीड उससे ऑलरेडी महंगी ही है। और ये जो अपनी जीएम सीड है उसमें ये टर्मिनेटर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि इस तरीके से कि एक जीन होती है जो कि कॉटन जब ग्रो हो गया, उसके फ्लावर बन गए, तो उसके जो सीड बनेंगे वो फर्टाइल नहीं होंगे। तो यानी कि जो पौधे से सीड बनेगा वो सीड हम इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो जाहिर सी बात है कंपनी क्या चाह रही है, बार बार आप हमसे ही सीड खरीदिए, ये कंपनी चाह रही है। तो टर्मिनेटर टेक्नोलॉजी का सिर्फ कॉमर्शियल वैल्यू है, इसका कोई बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस नहीं है। तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं ये बिजनेस के लिए ही सारी चीज़ें बनाई जा रही हैं। बहुत से इसके इन्वायरमेंटल रिस्क भी हो सकते हैं। ऐसा कहा जाता है, कई जगह पर देखा भी गया है कि ये रिडक्शन इन बायोडाइवर्सिटी भी करती हैं जीएम प्लांट्स। कैसे करती हैं मैं बताता हूँ। अब देखिए, जब इंसेक्ट है, भले इंसेक्ट है जो कि नुकसान कर देता है कॉटन का, वो भी इकोसिस्टम का पार्ट है ना। जाहिर सी बात है वो हमारे आने से पहले और हमारे कॉटन ग्रो कराने से पहले एग्जिस्ट करता था, इकोसिस्टम का पार्ट है। हम उसको अननेसेसरी बहुत ज़्यादा अगर किल कर रहे हैं किसी पौधे से तो फिर हम इकोसिस्टम को डिस्टर्ब कर रहे हैं। पहला फैक्ट ये हो गया। दूसरा फैक्ट ये हो गया कि ये जो आ, ये जो वैरायटी है कुछ ज़्यादा ही टॉलरेंट है, इनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल में रखने वाले इंसेक्ट को भी हमने मारने का सिस्टम इसको दे रखा है, तो फिर फीडबैक लूप जो होना चाहिए उसका लॉस हो गया है। तो इसका मतलब है ये जो पौधा है अपने आप में क्या हो गया है कि वीड की तरह से ग्रो करने लगा, अनवांटेड वीड की तरह से। कई बार ऐसा भी देखा गया है कि जब लोग कॉटन बोना छोड़ के किसी और फसल की ओर जाते हैं तो वहाँ पर फिर ग्रो करने लगता है यही जीएम कॉटन, बीटी कॉटन। तो ये भी एक है। जीन ट्रांसफ़र भी हो सकता है। ऐसा कहा जाता है कि पौधों के बीच में जीन जो है ट्रांसफ़र हो सकता है। पॉलन ग्रेन जो है एक अपना जीन जो है रिलेटेड प्लांट में जाकर वो जीन इंट्रोड्यूस कर सकता है। तो बहुत से प्लांट ऐसे भी नए मिक्सचर बन जाएंगे जो हम चाहते नहीं हैं, अननेसेसरी बन जाएंगे। और ये जो पेस्ट हैं जो जिनके लिए हमने इनमें जीन डाल रखी है, धीरे धीरे वो रेजिस्टेंस डेवलप कर लेते हैं। वो भी धीरे धीरे नहीं, सिर्फ दो से तीन जनरेशन में अच्छा खासा रेजिस्टेंस शो करने लगते हैं। तो फिर हम क्या करेंगे, तब तो जीएम टेक्नोलॉजी वेस्ट हो गई। और साथ ही साथ हम मोनोकल्चर को भी प्रमोट करा रहे हैं। मोनोकल्चर मतलब एक टाइप की वैरायटी को ही हम यहाँ पर प्रमोट कर रहे हैं, हम चाहे वो कॉमर्शियली प्रमोट कर रहे हैं, गवर्नमेंट के द्वारा प्रमोट की जा रही हो, या इवन कंपनी प्रचार कर रही है कि यही वाली आप बीज इस्तेमाल कीजिए, ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। उससे क्या हो रहा है कि देखिए क्या हो ये रहा है कि लोग जो traditional different varieties of cotton grow कराते थे वो भी वो ग्रो कराना छोड़ दे रहे हैं। अगर जीएम क्रॉप ग्रो कराना भी है तो उनको ये जो स्ट्रिप फार्मिंग होती है उस सिस्टम में ग्रो करा सकते हैं। देखिए स्ट्रिप फार्मिंग में हम जानते हैं एक बहुत बढ़िया बेनिफिट था, वो देखते हैं क्या है। स्ट्रिप फार्मिंग क्या होती है।
एक स्ट्रिप में नंबर एक फसल ग्रो कर रही है, यहाँ पर नंबर दो कर रही है, यहाँ पर नंबर एक और यहाँ पर नंबर दो फसल ग्रो कर रही है। अब इंसेक्ट का अटैक हो रहा है यहाँ बाहर से और इंसेक्ट जो है नंबर टू को खाता है। इस टाइप से ग्रो हुआ है कि जो नंबर टू है काफ़ी नीचे रह जाता है, नंबर वन जो है काफ़ी बड़े यहाँ से उसको कवर किया है, तो इंसेक्ट जो है अंदर इंटर नहीं कर पाते हैं। इधर भी अगर नंबर वन है तो, तो इंसेक्ट को ये नंबर वन जो है, नंबर टू को नंबर वन जो है प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर दे रही है इंसेक्ट से। अब ये हम प्रमोट करें कि आ, बाहर बाहर हम बीटी वैरायटी लगा दें, अंदर हम ट्रेडिशनल वैरायटीज़ लगा दें, तो इससे बिल्कुल फ़ायदा हो सकते हैं। लेकिन कोई भी इस बारे में बात नहीं करता है, सीधे सीधे ये वाला ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है तो इसको ही हम पूरा इस्तेमाल करने की ओर चले जाते हैं। रेगुलेटरी फेलियर्स भी काफ़ी ज़्यादा हैं और गवर्नमेंट जो है वो पकड़ नहीं पा रही है कई इलीगल जीएम क्रॉप्स को। रिसेंट में न्यूज आई भी थी कि हमारे कंट्री में कई हिस्सों में, वेस्ट बंगाल वगैरह में, बिहार में देखा गया था, बहुत लोग जो हैं बीटी क्रॉप्स को ग्रो करा रहे थे। गवर्नमेंट के एजेंसी के लोग गए और पूरी खेत को उन्हें जलाना पड़ा और किसान लोग जो थे उनको काफ़ी ज़्यादा सज़ा वगैरह भी हुई थी। क्या वे फॉरवर्ड है, हमें फोकस करना होगा जीएम टेक्नोलॉजी को। जीएम टेक्नोलॉजी बिल्कुल फ्यूचर बन सकती है और जिस तरीके से क्रिस्पर कैस सिस्टम आ रहा है और अन्य धीरे धीरे डिस्कवरीज हो रही हैं, उस तरीके से जीएम टेक्नोलॉजी का बिल्कुल फ्यूचर है और हमें उस क्षेत्र में एटलीस्ट रिसर्च तो करना ही चाहिए ताकि हम किसी अमेरिकन कंपनी, मोनसेंटो जैसी कंपनी से बीज खरीदने के लिए सिर्फ निर्भर ना बन के रह जाए। और साथ ही साथ हमें बायोसेफ्टी, सोशियो इकोनॉमिक डिज़ायरेबिलिटी भी इवेल्युएट करनी होगी किसी भी वैरायटी जो हमारे कंट्री में आती है उसको फील्ड ट्रायल या कमर्शियल यूज करने से पहले। जैसे ब्रिंजल ही क्यों, ब्रिंजल हम इतना क्यों चाहते हैं खाना, ये सारे सवाल हमेशा पूछे जाने चाहिए। ग्रीवेंस रिड्रेसल सिस्टम भी होना चाहिए। अगर मान लीजिए कोई किसान है जो कि उसके खेत में कॉटन खरपतवार के रूप में ग्रो करने लग रहा है, तो फिर वो कहाँ से निजात लाए, वो किसके पास जाए, तो उसके भी ग्रीवेंस रिड्रेसल सिस्टम होना चाहिए। लीगल मेजर भी यहाँ पर होने चाहिए, लाइबिलिटी क्लॉज भी होना चाहिए। वो कंपनी जो कि बीज प्रोवाइड कर रही है, कोई भी एजेंसी, चाहे वो गवर्नमेंट की हो, सरकारी हो, सॉरी गवर्नमेंट की हो या प्राइवेट हो, अगर वो सीड दे रही है किसानों को तो उसका लाइबिलिटी क्लॉज बनता है। अगर कुछ उसमें कमी हो जाती है सीड में, कोई नुकसान हो जाता है, तो उसको बिल्कुल लायबल होना चाहिए। ये सारे केस जो हैं यूएसए में ऐसे लॉ भी हैं। अब हमने रिसेंट में देखा था बीटी कॉटन जो था उस पर बड़े पैमाने पे पिंक बॉलवर्म पेस्ट अटैक हो गया था, काफ़ी नुकसान हो गया था बीटी कॉटन वाले किसानों को, बहुत किसानों ने सुसाइड भी कर लिया था। तो बीटी होने का फिर फ़ायदा क्या हुआ यहाँ पर? तो ऐसे केस में क्या मुआवजा मिल गया इन किसानों को, या हम अभी तक भोपाल गैस ट्रेजेडी के लोगों को मुआवजा दिला पाने में सक्षम है, या हमने जो भोपाल गैस ट्रेजेडी के मालिक थे कंपनी के उनको हमने पकड़ लिया है। अगर हम उतने बड़े पैमाने के नहीं कर पाए तो जीएम क्रॉप जो है अभी भी हमारे लिए बहुत दूर है। जिस तरीके से हमने कोई अभी तक प्रॉपर आईटी एक्ट नहीं बनाया है, हमारे पास कोई बायोसेफ्टी एक्ट भी हमारी कंट्री में आज की डेट में बहुत अच्छे से एग्जिस्ट नहीं करता है। स्ट्रिंजेंट रेगुलेशन में हमको सबसे पहले बायोसेफ्टी एक्ट लाना होगा जो लाइबिलिटी तय करता हो डिफरेंट एरिया में बायोलॉजिकल मिसयूज से रिलेटेड जो लोगों की हेल्थ, उनके बायोलॉजिकल डेटा या अन्य कोई भी बायोलॉजिकल एस्पेक्ट अगर लाइफ में बनता है उसको अगर प्रभावित करे तो ऐसा ला यहाँ पर बहुत ज़्यादा रिक्वायर है। एक सिंपल ला जो कि सिर्फ और सिर्फ बायोसेफ्टी पे अलग से फोकस करता हो, वो जीएम क्रॉप को भी अपने में ले सकता है, वो ड्रिंकिंग वाटर को भी अपने में ले सकता है, वो डेटा प्रोटेक्शन बायोलॉजिकल डेटा को भी अपने अंदर में ले सकता है। तो ऐसा सिंगल बायोसेफ्टी ला बहुत ज़्यादा रिक्वायर है। और यहाँ पर ये सारी बातें कही गई हैं। एक बात जो है कि फसाई जो है उसको ये देखना चाहिए, चेक करना चाहिए कि कौन सी कंपनी जेनेटिकली मॉडिफाइड प्रोडक्ट बेच रही है कि नहीं। अब ये टेक्निकली जो है, अगर मान लीजिए बिस्किट आप खा रहे हैं उसमें जेनेटिकली मॉडिफाइड कंपोनेंट का यूज हुआ है कि नहीं, इसको चेक करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। अगर वो कुकड इंग्रेडिएंट है बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बहुत आसानी से नहीं किया जा सकता है। कुछ चीज़ों का आप कर सकते हैं, अधिकतर चीज़ों का आप नहीं कर सकते हैं। तो ये लाइन जो है काफ़ी वेस्ट लाइन है। तो इस तरीके से ये वाला यहाँ पर सेक्शन जो है कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम नैनो टेक्नोलॉजी से स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय, थैंक यू.